दूसरे टेस्ट के पहले दिन 23 विकेट गिरे भारत और साउथ अफ्रीका के बल्लेबाज ताश के पत्तों की तरह हुए ढेर। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दूसरे टेस्ट मुकाबले के पहले दिन का खेल खेला गया, जहां पर भारतीय टीम अब मजबूत स्थिति में पहुंच चुकी है। लेकिन दोस्तों, दोनों टीमों के पहले दिन 23 विकेट गिरे, जहां पर भारतीय टीम ने बगैर कोई स्कोर किए अपने छह विकेट गंवाए। तो दोस्तों, मैं आपको इस बेहद ही शानदार मुकाबले का पूरा हाईलाइट बताएंगे, लेकिन दोस्तों उससे पहले आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया दूसरे टेस्ट मुकाबले को दूसरे दिन ही जीते तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो दोस्तों चले जानते हैं इस बेहद ही शानदार व रोचक मुकाबले का पूरा हाईलाइट कि आखिरकार किस प्रकार से दोनों टीमें ताश के पत्तों की तरह ढेर हुई हैं। तो चले जानते हैं पूरा हाईलाइट। तो दोस्तों आज के मुकाबले के टॉस की हम बात करें तो सिक्का उजाला डीन एल्गर ने और गिरा भी उन्हीं के पक्ष में। उन्होंने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, जबकि दोस्तों टीम इंडिया की बारी थी पहले गेंदबाजी करने की। आज टीम इंडिया में रविंद्र जडेजा और मुकेश कुमार की वापसी हुई थी, तो वहीं पर साउथ अफ्रीका ने भी बड़े बदलाव किए, जहां पर इस टीम की तरफ से ट्रिस्टन स्टब्स, लुंगी एंगिडी और केशव महाराज की वापसी हुई। दोनों टीमों के नेशनल एंथम के बाद शुरू हुआ आज का ये महामुकाबला, जहां पर दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम की तरफ से एडन मार्करम और कप्तान डीन एल्गर पारी की शुरुआत करने उतरे, लेकिन दोस्तों शुरुआत से ही भारतीय गेंदबाजों ने कसी हुई गेंदबाजी की, जिसके सामने ये बल्लेबाज कुछ खास नहीं कर पाए। और चौथे ओवर की दूसरी गेंद पर एडन मार्करम को यशस्वी जायसवाल के हाथों कैच कराकर भारतीय टीम को पहली सफलता दिला दी मोहम्मद सिराज ने। मोहम्मद सिराज की घातक गेंदबाजी देखने को मिली और यहां पर एडन मार्करम इस मुकाबले में 10 गेंदों का सामना करने के बाद दो रन बनाकर पेविलियन लौटे। इसके बाद दोस्तों डीन एल्गर के खिलाफ यहां पर रणनीति बनाई विराट और रोहित ने, और यहां पर रोहित पावर शॉट लेग पर खड़े हो गए एल्गर के सामने और इसका फायदा मिला छठे ओवर की तीसरी गेंद पर एल्गर के बल्ले का इनसाइड एज लगकर गेंद सीधे स्टंप पर जाकर लगी और भारतीय टीम को दूसरी व सबसे बड़ी सफलता दिला दी मोहम्मद सिराज ने। हम बात करें यहाँ पर डीन एल्गर की तो वो अपने आखिरी टेस्ट मुकाबले की पहली पारी में पंद्रह गेंदों पर चार रन बनाकर पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों नौवें ओवर की तीसरी गेंद पर जसप्रीत बुमराह ने शानदार गेंदबाजी करते हुए ट्रिस्टन स्टब्स को भी पेविलियन भेज दिया। यहाँ पर शानदार कैच पकड़ा रोहित शर्मा ने और यहाँ पर चलते बने ट्रिस्टन स्टब्स, जो कि अपने पहले टेस्ट मुकाबले में ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाए। स्टब्स के परफॉर्मेंस को यहाँ पर पूरी तरह से विराम लगाया शानदार गेंदबाजी करते हुए जसप्रीत बुमराह ने और इस मुकाबले में ग्यारह गेंदों पर तीन रन बनाकर ट्रिस्टन स्टब्स चलते बने। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों एक और सफलता दसवें ओवर की दूसरी गेंद पर टोनी डी जॉर्जी के रूप में मिली, जहां पर केएल राहुल के शानदार कैच ने यहां पर उनकी पारी को समाप्त किया और मोहम्मद सिराज को एक और सफलता मिली।
शानदार गेंदबाजी रही एक बार फिर मोहम्मद सिराज की। हम बात करें यहाँ पर टोनी डी जॉर्जी की तो वो इस मुकाबले में जमकर बल्लेबाजी करने की कोशिश जरूर कर रहे थे, लेकिन सत्रह गेंदों का सामना करने के बाद सिर्फ दो रन बनाकर वो भी पेविलियन लौटे और साउथ अफ्रीका ने पंद्रह रनों पर चार विकेट गंवा दिए। लेकिन इसके बाद इस मुकाबले का पहला चौका ग्यारहवें ओवर की दूसरी गेंद पर देखने को मिला, जब बेडिंघम ने शानदार तरीके से एक सामने की तरफ शानदार चौका जड़ दिया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इसी ओवर की पांचवी गेंद पर भी एक और शानदार चौका बेडिंघम के बल्ले से ही देखने को मिला, जहां पर उन्होंने फ्लिक के जरिए गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा और एक ही ओवर में दो चौके जड़े। लेकिन इसके बाद दोस्तों कंटिन्यू अपना स्पेल डालते हुए नजर आ रहे थे मोहम्मद सिराज और यहाँ पर यहाँ शानदार तरीके से सोलहवां ओवर भी इन्हें सौंपा गया। तो यहाँ पर दूसरी गेंद पर इन्होंने बेडिंघम को एक बार फिर यशस्वी जायसवाल के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेज दिया और भारतीय टीम को एक और सफलता दिला दी। शानदार गेंदबाजी रही मोहम्मद सिराज की एक बार फिर और बेडिंघम जो कि अच्छी बल्लेबाजी कर सकते थे उनको भी पेविलियन भेज दिया और वो सत्रह गेंदों का सामना करने के बाद बारह रन बनाकर पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद मार्को येंसन क्रीज पर उतरे, लेकिन सोलहवें ओवर की पांचवी गेंद पर उनको भी चलता किया मोहम्मद सिराज ने। यहां पर उनके बल्ले का किनारा लेकर गेंद सीधे गई विकेट कीपर के एल राहुल के हाथों में और शानदार गेंदबाजी करते हुए अपना पांचवा विकेट चटका लिया मोहम्मद सिराज ने। घातक गेंदबाजी रही मोहम्मद सिराज की, जहां पर उन्होंने एक ही स्पेल में पांच सफलताएं प्राप्त कर ली और इतिहास रच दिया और तोड़ दिए सभी बड़े रिकॉर्ड। मोहम्मद सिराज की ये घातक गेंदबाजी बेहद ही शानदार रही, लेकिन मार्को येंसन की बात करें तो वो अपना खाता भी नहीं खोल पाए और पेविलियन लौट गए। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों एक बार फिर मोहम्मद सिराज की घातक गेंदबाजी जारी रही और यहां पर शानदार परफॉर्मेंस करते हुए उन्होंने अठारहवें ओवर की पांचवी गेंद पर वेरेना को भी यहां पर पेविलियन भेज दिया। शुभमन गिल ने उनका बेहतरीन कैच पकड़ा और एक और सफलता यहां पर मिल गई। हम बात करें वेरेना की तो वो इस मुकाबले में तीस गेंदों का सामना करने के बाद पंद्रह रन बनाकर पेविलियन लौटे और भारतीय टीम को पैंतालीस रनों पर ही सातवीं सफलता मिल गई। लेकिन इसके बाद बीसवें ओवर की आखिरी गेंद पर मुकेश कुमार ने शानदार गेंदबाजी करते हुए यहां पर केशव महाराज को पेविलियन भेजा, जसप्रीत बुमराह के हाथों कैच कराकर और एक और झटका यहां पर साउथ अफ्रीका की टीम को दे दिया और साउथ अफ्रीका की टीम अब अपना आठवां विकेट गंवा चुकी थी। वहीं पर इसके बाद दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम को नौवां झटका दिया जसप्रीत बुमराह ने। नांद्रे बर्गर के गेंद बल्ले का किनारा लेकर एक बार फिर यशस्वी जायसवाल के हाथों में गई और एक और सफलता भारतीय टीम की झोली में आ गई। यहाँ पर ग्यारह गेंदों पर चार रन बनाकर नांद्रे बर्गर पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद चौबीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर मुकेश कुमार ने कंगिसो रबाडा को भी श्रेयस अय्यर के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेज दिया और पूरी साउथ अफ्रीका की टीम को मात्र पचपन रनों पर ही भारतीय टीम ने तेईस पॉइंट दो ओवर में ही ऑल आउट कर दिया। टीम इंडिया की तरफ से सबसे बेहतरीन गेंदबाजी मोहम्मद सिराज ने की, जहां पर नौ ओवर में पंद्रह रन देकर छह सफलताएं प्राप्त की। तो इसके अलावा दोस्तों यहां पर दो सफलताएं जसप्रीत बुमराह और दो सफलताएं मुकेश कुमार को मिली। तो वहीं पर साउथ अफ्रीका के मात्र पचपन रनों के जवाब में जब टीम इंडिया अपनी पहली पारी की शुरुआत करने उतरी तो रोहित और यशस्वी क्रीज पर उतरे।
पहले ओवर की तीसरी गेंद पर एक लेग बाई के ज़रिए टीम इंडिया को शानदार चौका मिला और पहले ओवर में चार रनों के साथ भारत ने शानदार शुरुआत कर दी। लेकिन इसके बाद दोस्तों दूसरे ओवर की दूसरी गेंद पर रोहित शर्मा के बल्ले से एक कमाल का शॉट देखने को मिला, जहाँ पर उन्होंने गेंद को सीधे बाउंड्री लाइन के पार भेजा और एक कमाल का चौका जड़ा। तो इसके बाद दोस्तों इसी ओवर की तीसरी गेंद पर भी रोहित ने एक कमाल का कवर ड्राइव खेला और एक्स्ट्रा कवर की तरफ़ गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजकर इस ओवर के दो गेंदों पर दो चौके जड़ दिए। जबकि दोस्तों ओवर की आखिरी गेंद पर भी उन्होंने डीप मिड विकेट की तरफ़ एक और शानदार चौका जड़ा और तीन बेहतरीन चौके लुंगी एंगिडी के इस ओवर में जड़ दिए। लेकिन इसके बाद दोस्तों तीसरे ओवर की पहली गेंद पर कगिसो रबाडा ने यशस्वी जायसवाल को बोल्ड करके पेवलियन भेजा और पहली सफलता दिला दी साउथ अफ्रीका को और यहाँ पर भारतीय टीम को पहला झटका लगा। हम बात करें यशस्वी जायसवाल की तो उन्होंने सात गेंदों का सामना किया, लेकिन वो अपना खाता नहीं खोल पाए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नए बल्लेबाज शुभमन गिल ने एक और शानदार चौका चौथे ओवर की चौथी गेंद पर एंगिडी के ही लगाया और बेहतरीन तरीके से मिड विकेट की तरफ़ उन्होंने गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेजा। तो इसके बाद छठा ओवर डालने आए नांद्रे बर्गर की पहली गेंद पर कमाल का चौका यहाँ पर मिड ऑफ़ की तरफ़ देखने को मिला रोहित के बल्ले से। तो वहीं पर इसी ओवर की दूसरी गेंद पर भी उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी करते हुए एक कमाल का पुल शॉट खेला और गेंद को एक बार फिर चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। अब रोहित शर्मा उन्नीस गेंदों पर ही पच्चीस रनों पर पहुँच चुके थे, लेकिन इसके बीच इस छठे ओवर की आखिरी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और शानदार चौका देखने को मिला लॉन्गोन की तरफ़ और गेंद को एक बार फिर से उन्होंने बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों अगले चौका आठवें ओवर की दूसरी गेंद पर देखने को मिला, जब नांद्रे बर्गर की गेंद पर शानदार एक्स्ट्रा कवर की तरफ़ रोहित ने एक और कमाल का चौका जड़ दिया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर भारतीय टीम का स्कोर काफ़ी शानदार तरीके से आगे बढ़ रहा था और यहाँ पर मार्को येंसन की एक बाउंस गेंद पर मिले बाइक के चौके के साथ ही भारतीय टीम ने शानदार बढ़त हासिल कर ली साउथ अफ्रीका के स्कोर के बदले। तो वहीं पर इसके बाद शुभमन गिल ने बारहवें ओवर की चौथी गेंद पर मार्को येंसन के एक और शानदार कमाल का चौका जड़ा और इस चौके के साथ ही यहाँ पर भारतीय टीम के इन दोनों बल्लेबाजों के बीच शानदार पचास रनों की पार्टनरशिप साठ गेंदों पर ही पूरी हो गई। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों नांद्रे बर्गर की गेंद पर ही एक और शानदार चौका यहाँ पर देखने को मिला शुभमन गिल के बल्ले से, जब उन्होंने एक और बार कंवर की तरफ़ गेंद को चार रनों के लिए भेजा। अब दोनों बल्लेबाज कमाल की बल्लेबाजी करते हुए टीम के स्कोर को आगे बढ़ा रहे थे, लेकिन तभी दोस्तों टीम इंडिया को पंद्रहवें ओवर की दूसरी गेंद पर नांद्रे बर्गर ने कप्तान रोहित के रूप में बड़ा झटका दिया। रोहित का कमाल का कैच यहाँ पर पकड़ा मार्को येंसन ने और यहाँ पर पेविलियन भेजा नांद्रे बर्गर ने। रोहित शर्मा अच्छी तरीके से सेट हो चुके थे, लेकिन इस मुकाबले में पचास गेंदों का सामना करने के बाद उनतालीस रन बनाकर वो पेविलियन लौटे। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पंद्रहवें ओवर की पांचवी गेंद पर ही विराट कोहली ने कमाल की बल्लेबाजी करते हुए कमाल का चौका लगाया। हालाँकि वो भाग्यशाली रहे क्योंकि स्लिप के बीच में से गेंद चौके के लिए गई। तो वहीं पर इसी ओवर की आखिरी गेंद पर उन्होंने एक स्ट्रेट ड्राइव के ज़रिए गेंद को पंच करके चार रनों के लिए भेजा और बैक टू बैक दो चौके इस ओवर में जड़े।
इसके बाद सोलहवें ओवर की दूसरी गेंद पर भी विराट कोहली के बल्ले से एक कमाल की कवर ड्राइव देखने को मिली। अपने फेवरेट शॉट के साथ ही उन्होंने गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेजा। तो इसकी ओवर की आखिरी गेंद पर मार्को येंसन के शुभमन गिल के बल्ले से भी एक कमाल का चौका देखने को मिला, जहां पर उन्होंने गेंद को शानदार तरीके से बाउंड्री लाइन के पार भेजा। तो इसके बाद इक्कीसवें ओवर में नांद्रे बर्गर की गेंद पर एक और कमाल का चौका शुभमन गिल ने लगाया। यहाँ पर मिड विकेट की तरफ उन्होंने गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेजा, लेकिन तभी दोस्तों इक्कीसवें ओवर की आखिरी गेंद पर नांद्रे बर्गर ने शुभमन गिल को भी मार्को येंसन के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेज दिया और भारतीय टीम को एक और झटका लगा। शुभमन गिल अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन पचपन गेंदों पर छत्तीस रन बनाकर वो भी चलते बने। इसके बाद दोस्तों विराट कोहली ने एक कमाल की बल्लेबाजी करते हुए एक अपर कट के जरिए शानदार तरीके से गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेजा। बाईसवें ओवर की पांचवीं गेंद पर उन्होंने शानदार चौका लगाया, लेकिन इसी बीच दोस्तों श्रेयस अय्यर से टीम इंडिया को शानदार परफॉर्मेंस की उम्मीद थी, लेकिन तेईसवें ओवर की तीसरी गेंद पर उनको भी नांद्रे बर्गर ने विकेट कीपर वेरेना के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेज दिया। हम बात करें श्रेयस अय्यर की तो वो अपना खाता भी नहीं खोल पाए और दो गेंदों पर शून्य पर ही पेविलियन लौटे। वहीं पर इसके बाद दोस्तों नए बल्लेबाज के एल राहुल क्रीज पर उतरे, लेकिन उन्होंने अपना खाता ही नहीं खोला। सात गेंदों का सामना किया, तभी यहाँ पर चायकाल का समय हो गया और चायकाल तक भारतीय टीम ने चौबीस ओवर में एक सौ ग्यारह रन बना लिए। इस सेशन में एक सौ ग्यारह रन बने, भारत ने चार विकेट गंवाए। फिलहाल भारतीय टीम के पास छप्पन रनों की बढ़त थी और विराट और के एल राहुल क्रीज पर मौजूद थे। चायकाल के बाद एक बार फिर जब मुकाबला शुरू हुआ तो टीम इंडिया की तरफ से विराट और के एल राहुल ने एक बार फिर शानदार शुरुआत कर दी। यहाँ पर दोस्तों शानदार बल्लेबाजी करते हुए विराट कोहली ने कमाल का चौका जड़ा। तो इसके बाद दोस्तों इस मुकाबले का पहला छक्का भी विराट के बल्ले से ही देखने को मिला, जब सत्ताईसवें ओवर की दूसरी गेंद पर उन्होंने शानदार तरीके से गेंद को पुल शॉट खेलते हुए छह रनों के लिए स्क्वायर लेग के ऊपर से बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो इसके बाद सत्ताईसवें ओवर के आखिरी गेंद पर भी एक और शानदार चौका यहाँ पर विराट कोहली ने कगिसो रबाडा की गेंद पर जड़ दिया। इसके बाद दोस्तों के एल राहुल भी काफ़ी देर से शांत थे, तो उन्होंने तैंतीसवें ओवर की चौथी गेंद पर एक और शानदार शॉट खेलते हुए गेंद को उन्होंने भी शानदार तरीके से स्क्वायर लेग के ऊपर से ही चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। लेकिन इसके बाद दोस्तों चौंतीसवें ओवर की पहली गेंद पर लुंगी एंगिडी ने के एल राहुल को पेविलियन भेजा और भारतीय टीम को एक सौ तिरपन रनों के स्कोर पर पांचवा झटका लगा। लेकिन इसके बाद तो विकेटों का पतझड़ शुरू हो गया। के एल राहुल की बात करें दोस्तों तो तैंतीस गेंदों पर आठ रन बनाकर पेविलियन लौटे। लेकिन इसके बाद चौंतीसवें ओवर की तीसरी गेंद पर नए बल्लेबाज रविंद्र जडेजा को भी यहां पर कैच करवा कर पेविलियन भेज दिया, शानदार गेंदबाजी करते हुए लुंगी एंगिडी ने। और यहाँ पर एक और मार्को येंसन का कमाल का कैच देखने को मिला और रविंद्र जडेजा दो गेंदों का सामना करने के बाद शून्य पर ही पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसी ओवर की पांचवी गेंद पर लुंगी एंगिडी ने जसप्रीत बुमराह को भी यहाँ पर एक बार फिर मार्को येंसन के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेजा और एक ही ओवर में तीन सफलताएं प्राप्त करके टीम इंडिया को यहाँ पर पूरी तरीके से बैकफुट पर धकेल दिया। हम बात करें जसप्रीत बुमराह की तो उन्होंने भी दो गेंदों पर शून्य रन बनाए। इसके बाद दोस्तों विराट कोहली भी यहाँ पर पैंतीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर कगिसो रबाडा का शिकार बने। यहाँ पर एडन मार्करम ने शानदार कैच पकड़ा और भारतीय टीम को एक और झटका लगा।
यहाँ पर विराट कोहली ने अच्छी बल्लेबाजी की, लेकिन उनसाठ गेंदों पर वो भी छियालीस रन बनाकर पेविलियन लौट गए। तो इसके बाद पैंतीसवें ओवर की चौथी गेंद पर प्रसिद्ध कृष्णा को यहाँ पर रन आउट करके पेविलियन भेजा सिराज को, यानी कि प्रसिद्ध कृष्णा रन लेना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर सिराज रन आउट होकर पेविलियन लौटे और एक और करारा झटका भारतीय टीम को लगा। सिराज भी अपना खाता नहीं खोल पाए और एक गेंद पर शून्य पर पेविलियन लौटे। इसके बाद दोस्तों आखिरी विकेट के तौर पर रबाडा ने यहाँ पर प्रसिद्ध कृष्णा को भी पेविलियन भेज दिया, जिन्होंने तीन गेंदों पर शून्य रन बनाए और भारतीय टीम एक समय तक एक सौ तिरपन रनों पर चार विकेट गंवा गंवा चुकी थी, लेकिन पांचवा विकेट एक सौ तिरपन रनों पर गंवाया और इसके बाद तो एक सौ तिरपन रनों पर ही टीम इंडिया ऑल आउट हो गई और भारतीय टीम ने अपने आखिरी छह विकेट गंवाए, जहां पर कोई भी रन नहीं बनाया और सिर्फ ग्यारह गेंदों पर ही सभी छह विकेट गंवा बैठी। टीम इंडिया का परफॉर्मेंस बेहद ही खराब रहा, लेकिन इसके बावजूद भारत को अट्ठानवे रनों की बढ़त मिली पहली पारी में। वहीं पर दोस्तों दूसरी पारी में जब एक बार फिर एडन मार्करम और डीन एल्गर पारी की शुरुआत करने उतरे तो इस बार दोनों बल्लेबाजों ने सजी हुई शुरुआत दी। दोनों बल्लेबाजों ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए एक के बाद एक कई बेहतरीन शॉट खेले और यहाँ पर टीम को शानदार शुरुआत दिला दी। लेकिन इसके बाद दोस्तों ग्यारहवें ओवर की दूसरी गेंद पर मुकेश कुमार की एक शानदार गेंद पर बल्ले का किनारा लेकर गेंद सीधे विराट कोहली के हाथों में चली गई और डीन एल्गर के टेस्ट करियर की आखिरी पारी का अंत भी हो गया। शानदार गेंदबाजी करते हुए यहाँ पर उनको पेविलियन भेज दिया मुकेश कुमार ने, लेकिन सभी भारतीय खिलाड़ियों ने उनको आखिरी पारी व आगे के लिए यहाँ पर बधाई दी। लेकिन शानदार बल्लेबाजी जरूर कर सकते थे डीन एल्गर, लेकिन अपनी आखिरी पारी में वो 28 गेंदों पर 12 रन बनाकर पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों भारतीय टीम को एक और सफलता तेरहवें ओवर की पहली गेंद पर मुकेश कुमार ने ही दिलाई। यहाँ पर केएल राहुल के हाथों कैच कराकर टोनी डी जॉर्जी को उन्होंने पेविलियन भेजा। टोनी डी जॉर्जी सात गेंदों पर एक रन बनाकर पेविलियन लौटे। तो इसके बाद दोस्तों एक और सफलता जसप्रीत बुमराह ने सोलहवें ओवर की दूसरी गेंद पर दिलाई और यहाँ पर ट्रिस्टन स्टब्स को आउट करके पेविलियन भेज दिया। स्टब्स भी इस अपने डेब्यू मुकाबले में कुछ खास नहीं कर पाए और चौदह गेंदों पर एक रन बनाकर चलते बने। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आज के दिन के खेल का समाप्ति हुई तो यहाँ पर साउथ अफ्रीका की टीम ने दूसरी पारी में सत्रह और में बासठ रनों पर तीन विकेट गंवा दिए। वो भारत के से अभी भी छत्तीस रन पीछे थे। लेकिन दोस्तों आज के दिन के खेल की हम बात करें तो आज पूरे दिन पचहत्तर पॉइंट एक ओवर का खेल हुआ, जहाँ पर दो सौ सत्तर रन बने और तेईस विकेट गिरे दोनों टीमों के, जो कि काफ़ी ज़्यादा हैं। तो दोस्तों आज का ऐतिहासिक मुकाबला आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।